नमस्कार दोस्तों, मैं चांदनी आप सभी का स्वागत करती हूं अपने प्रोग्राम सोशल मीडिया मस्ती में। और अपने इस प्रोग्राम में मैं आप सभी को मिलवाती हूं आपके चहेते एक्टर एंड एक्ट्रेसेस से, जो कि उन्होंने अपने सोशल मीडिया पर कुछ पोस्ट डाले हैं, कुछ फोटोज़ डाली है, कुछ वीडियोस डाली है, अपनी कुछ फीलिंग्स शेयर करी है अपने फैंस के साथ। वो सारी चीज़ें हम आपको बताते हैं और आज भी हम आपके सामने हाजिर हैं वो सारी फ़ोटोज़, वो सारी वीडियोज़, वो सारी वो सारे लम्हे, वो सारे पोस्ट जो कि आप लोगों को आप लोगों को उनका बेसब्री से इंतज़ार रहता है और आप लोग हमेशा जानना चाहते हैं कि आपके किसी कौन से खास एक्टर या एक्ट्रेसेस ने क्या शेयर किया है अपने फैंस के साथ सोशल साइट्स पे और सोशल मीडिया पे। तो आज हम इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अपने प्रोग्राम में और सबसे पहले पहली फ़ोटो की तरफ नज़र डालते हैं। तो सबसे पहली फ़ोटो है हमारी गुंजन पंत जी की। जी हाँ, गुंजन पंत जी आजकल काफ़ी फ्री टाइम स्पेंड कर रही हैं और वो हमेशा अपनी फ़ोटोज़ क्लिक कर करके और फ़ोटोज़ और वीडियोज़ बना बना के अपने फैंस के बीच में शेयर करती रहती हैं, जिससे उनकी फ़ैन फॉलोइंग हमेशा बनी रहती है और हमेशा लोग उन्हें देखना पसंद करते हैं और हमेशा उनकी पोस्ट पर काफ़ी लाइक भी आते हैं। आप तो जानते ही हैं गुंजन पंत जी को, वो फिल्मों की क्वीन से ज़्यादा सोशल मीडिया क्वीन है और हमेशा अपनी फ़ोटोज़ अपने दर्शकों, अपने फैंस के बीच में डालती रहती हैं। तो इन्होंने जो फ़ोटो डाली है इसमें ये इन्होंने किसी ऐप का यूज़ करके और फ़ोटो एडिट करके डाला हुआ है और इसमें इन्होंने लिखा है गुड गुड नाइट अपने, इन्होंने इसका मतलब है कि इन्होंने रात को ये फ़ोटो डाली है और गुड नाइट लिखा है अपने पोस्ट में, अपने दर्शकों को, अपने फैंस को गुड नाइट कह रही हैं। और इस फोटो में काफ़ी अच्छी भी लग रही हैं गुंजन जी, काफ़ी अट्रैक्टिव लग रही हैं, काफ़ी स्वीट सी लग रही हैं। अगली फ़ोटो की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो अगली फ़ोटो है हमारी अंजना सिंह जी की। जी हाँ, भोजपुरी की हॉट केक कही जाने वाली अंजना सिंह जी आजकल काफ़ी ज़्यादा चर्चा में बनी हुई हैं और उन्होंने प्रदीप पांडे चिंटू जी के साथ और और कल्लू जी के साथ काफ़ी रोमांस करते हुए कई सारे फिल्मों में भी नज़र आ रही हैं और आजकल उनका जलवा भोजपुरी इंडस्ट्री में खासा देखने को मिल रहा है। तो उन्होंने जो फ़ोटो डाली है, उनकी ये फ़ोटो है पिंक कलर की ड्रेस में है और उन्होंने check pink and black colour का चेक में ड्रेस पहना हुआ है और बहुत ही खूबसूरत लग रही है गॉगल लगा के। बिल्कुल सिंपल लुक है लेकिन बहुत ही खूबसूरत है और इन्हें इस पर बहुत सारे लाइक्स भी मिले हैं। जी हाँ, सात हज़ार एक सौ चार लाइक्स मिले हैं इन्हें इस फोटो पर। और इन्होंने इसमें एक पोस्ट भी डाली है हेलो एवरीवन, यानी कि अपने दर्शकों को, अपने फैंस को हेलो बोल रही हैं और उनसे पूछ रही हैं कि किस तरह हैं आप, कैसे हैं और उनका हाल चाल जान रही हैं। तो आगे बढ़ते हैं अगली फोटो की तरफ। अगली फोटो है हमारे खेसारी लाल यादव जी की। जी हाँ, आपको तो पता ही है कि खेसारी लाल यादव जी की भतीजी की पिछले दिनों शादी थी और फिर खेसारी लाल यादव अपने फैमिली के साथ और अपने फ्रेंड्स के साथ शादी एंजॉय कर रहे थे और काफ़ी ज़्यादा बिजी भी थे और उन्होंने एक बहुत बड़ा स्टेज शो भी रखा था। इसमें बहुत सारे स्टार्स के आने का आने के कयास लगाए जा रहे थे, बट स्टार्स आए नहीं। ये बहुत बैड लक था, लेकिन फिर भी खेसारी जी ने कहा कि कोई बात नहीं, मैं भी एक स्टार हूँ और मेरा सबसे पहला कर्तव्य एक्टिंग है और उन लोगों ने भी वही किया एक स्टार और एक एक्टर होने के नाते। तो उन्होंने जो फोटो शेयर करी है उसमें वो एक हीरोइन के साथ नजर आ रहे हैं किसी स्टेज पर और उन्होंने जो पोस्ट लिखा है और का हाल वाह भैया लोग। जी हाँ, काफ़ी दिनों के बाद मुझे लगता है कि वो फ्री हुए हैं शादी से, काफ़ी ज़्यादा बिजी थे शादी में अपने भतीजी की और काफ़ी ज़्यादा अपने कामों में बिजी थे। तो अब जब फ्री हुए हैं तो फिर वो इंस्टाग्राम पर अपनी फ़ोटो और पोस्ट डाल करके दोस्तों अपने दर्शकों से, अपने फैंस से पूछ रहे हैं कि क्या हाल है आप लोगों का, और आप लोग इन्हें ज़रूर जवाब दीजिएगा इंस्टा पर जाकर। और इस फोटो पर इन्हें लाइक्स मिले हैं पाँच सौ पचहत्तर लाइक्स, अभी कुछ देर पहले की ही पोस्ट है ये। और इसमें खेसारी जी भी काफ़ी हॉट लग रहे हैं और उनके साथ जो हीरोइन है ये भी काफ़ी अच्छी लग रही है। तो अगले फोटो की तरफ अगर हम बढ़ें, अगली फोटो भी हमारे गुंजन पंत जी की है। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं आजकल गुंजन पंत जी अपना क्वालिटी टाइम स्पेंड कर रही हैं और साथ ही साथ अपने फैंस के साथ टाइम बिता रही हैं इंस्टाग्राम और फेसबुक पर। और वो हमेशा कोई ना कोई पोस्ट लेकर के हमेशा चर्चा में रहती हैं और अपनी फ़ोटोज़ हमेशा डालती रहती हैं। तो इस बार भी उन्होंने फ़ोटो जो डाली है उसमें उन्होंने एक स्पेक्स लगा रखा है और बिल्कुल ही सिंपल है, लेकिन बहुत ही अच्छी लग रही है। एक सिंपल सी लड़की जो नॉर्मल लाइफ जीती है उस तरह की लड़की लग रही है और बहुत ही अच्छी लग रही है। और इन्होंने पोस्ट में लिखा है गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। जी हाँ, इन्होंने अपने दोस्तों को और अपने फैंस को गुड मॉर्निंग कहा है। अगली अगर फोटो की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो अगली फोटो है हमारी रवि किशन जी की। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि रवि किशन जी कई ज, कई जगह पर हर हर महादेव का नारा लगाते हुए नजर आते हैं। तो इस बार भी उन्होंने कुछ ऐसा ही किया है, इंस्टाग्राम पर अपने कुछ फोटो शेयर करी है। उस फोटो में उन्होंने एक महादेव की मूर्ति है, पेंडेंट है और साथ ही साथ रुद्राक्ष भी है, तो कुछ माला वगैरह है, तो वो उसकी फ़ोटो क्लिक करके उन्होंने इंस्टाग्राम पर डाली है। और वो हमेशा जताना चाहते हैं कि वो महादेव के कितने बड़े भक्त हैं और हमेशा ही ज़्यादातर वो हर हर महादेव का नारा लगाते हुए नजर आते हैं। हर कोई जानता है कि रवि किशन जी आध्यात्म के मामले में काफ़ी अच्छे हैं और काफ़ी ज़्यादा उन्हें उनके फैंस भी काफ़ी पसंद करते हैं। और अभी उनकी जो अपकमिंग फिल्म थी, उनकी लेटेस्ट फिल्म जो थी शहंशाह, वो काफ़ी ज़्यादा उसका ट्रेलर हिट रहा। और आगे भी जो रवि किशन है हमेशा से ही उनको भोजपुरी का शहंशाह ही कहा जाता है, क्योंकि उनके डायलॉग्स हों या फिर उनकी उनके रोल्स हों, वो हर हमेशा बिल्कुल ही दबंग अवतार में होते हैं और हमेशा वो खुश नज़र आते हैं और उनका कोई भी रोल हमेशा दबंगई दिखाता है और ज़बरदस्त होता है। और वो हमेशा अपने किसी सोशल इशू को लेकर के चर्चा में बने रहते हैं, अपने आर्टिकल्स देते रहते हैं, अपने विचार देते रहते हैं लोगों तक। तो अगली फ़ोटो की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो अगली फ़ोटो है हमारे रितु सिंह जी की। जी हाँ, इस फोटो में रितु सिंह जी ने पुलिस की ड्रेस पहनी हुई है। मुझे लगता है किसी फिल्म की शूटिंग में बिजी हैं और उसी फिल्म फिल्म के सेट पर से इन्होंने फ़ोटो क्लिक करी है। और उन्होंने पोस्ट में भी जो लिखा है, लिखा है कि still is still in my came with very rocking photographer Dada with we are rocking on set special encounter bless on whole team. जी हाँ, जो फिल्म का नाम है स्पेशल एनकाउंटर और उसके सेट से इन्होंने फ़ोटो क्लिक करी है और अपने फैंस को बता रही हैं कि शूटिंग चल रही है स्पेशल एनकाउंटर की और वो उसी में व्यस्त हैं। और इसमें भी रितु सिंह जी गजब की लग रही हैं। आप तो जानते ही हैं कि रितु सिंह जी की जो फिल्म है सरकाई लो खटिया जाड़ा लगे, अभी कल ही उस वो रिलीज हुई है और उसको काफ़ी अच्छी खासी ओपनिंग मिली है, जिसमें रितु सिंह जी नज़र आ रही हैं अरविंद सिंह अकेला कल्लू के साथ। और उस इसमें भी ज़्यादातर वो कल्लू जी के साथ ही नज़र आती हैं। उनको हर जगह इन दोनों की जोड़ी को काफ़ी ज़्यादा पसंद भी किया जाता है। तो वो जो फिल्म वो फिल्म उस फिल्म को काफ़ी ज़्यादा ओपनिंग मिली है, बहुत अच्छी ओपनिंग मिली है मुंबई और गुजरात में। और अब एक नई फिल्म में लगी हुई हैं और फिल्म का नाम है स्पेशल एनकाउंटर, जिसमें कि ये एक पुलिस का रोल करते हुए नजर आएंगी। यानी कि आप तो समझ ही सकते हैं पुलिस का रोल यानी एक्शन, और ये एक्शन करती हुई नजर आएंगी। तो देखते हैं कि भोजपुरी की बबली गर्ल कही जाने वाली रितु सिंह एक्शन के रोल में कैसी लगती हैं और लोग उसे उन्हें कितना पसंद करते हैं। अगली फ़ोटो की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो अगली फ़ोटो है हमारे प्रियंका पंडित जी की। जी हाँ, प्रियंका पंडित जी को तो आप जानते ही होंगे, वो हमेशा से ही सुर्खियों में बनी रहती हैं और अभी कुछ समय पहले रवि किशन जी के साथ भी नज़र आई थी और काफ़ी अच्छा रोल किया है इन्होंने और काफ़ी हॉट हैं और ये हमेशा चर्चा में बनी रहती हैं भोजपुरी फिल्मों में और ये काफ़ी ज़्यादा प्यार भी मिलता है दर्शकों का, दर्शक इन्हें बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। ये एक अच्छी एक्टर तो हैं ही, साथ ही साथ बहुत अच्छी डांसर भी हैं और ये हमेशा अपने फैंस के साथ बनी रहती हैं, हमेशा अपने फैंस के साथ अपनी फीलिंग्स शेयर करती हैं, अपनी फ़ोटोज़ अपनी वीडियोज़ हमेशा शेयर करती रहती हैं। तो हम बता दें प्रियंका पंडित जी ने जो फ़ोटो शेयर करी है उसमें इन्होंने वाइट कलर का लहंगा पहना हुआ है और पिंक दुपट्टे और रेड कलर की ब्लाउज में है और बिल्कुल ही दुल्हन का रूप लिया है, बिल्कुल सिंपल रूप रोल है और बहुत ही खूबसूरत लग रही हैं देखने में। और सच और बता दूं प्रियंका जी को इसमें जो लाइक मिले हैं एक हज़ार तीन सौ तिहत्तर लाइक्स मिले हैं। जी हाँ, एक हज़ार तीन सौ तिहत्तर कुछ समय में ही इतने ज़्यादा लाइक्स मिलना कोई छोटी मोटी बात तो है नहीं। ऐसे भी प्रियंका जी ने इसमें एक पोस्ट भी लिखा है जिसमें लिखा है कि दूल्हा चाहिए पाकिस्तान से to lovely work shooting days hot Mumbai days summer days. जी हाँ, इन्होंने हैश हैश करके डाला हुआ है ये पोस्ट और पोस्ट में इन्होंने लिखा है कि दुल्हन दुल्हन चाहिए पाकिस्तान से की शूटिंग कर रही हैं ये और जल्दी आप लोगों को किस इस फिल्म में ये नज़र आने वाली है, अपने लटके झटके के साथ दर्शकों का मन मोहने वाली हैं। तो अगली फ़ोटो की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो अगली फ़ोटो है हमारी अंजना सिंह जी की। जी हाँ, अंजना सिंह जी को तो आप जानते ही हैं, भोजपुरी की हॉट केक कही जाती हैं अंजना सिंह जी। और आगे जो है ये इन्होंने पिंक कलर का जैकेट पहना हुआ है और अंदर इन्होंने इनर पहना हुआ है येलो कलर का और गॉगल लगा रखा है। गजब की खूबसूरत लग रही हैं, हॉट लग रही हैं। जैसा कि इनका नाम ही है हॉट केक, तो ये बिल्कुल हॉट ही हैं, इनकी बात ही कुछ और है। और इन्होंने इसमें एक पोस्ट डाला हुआ है, happy Sunday enjoy your day. जी हाँ, ये संडे एंजॉय कर रही हैं। मुझे लगता है अभी किसी फिल्म में बिजी नहीं है तो अपना संडे भी काफ़ी अच्छे से एंजॉय कर रही हैं, खुश हैं और फ़ोटो क्लिक कर रही हैं, अपने फैंस के साथ अपना टाइम स्पेंड कर रही हैं, फैंस के साथ अपनी पोस्ट शेयर कर रही हैं, अपनी फीलिंग्स शेयर कर रही हैं। वैसे अंजना सिंह जी अपने फ्रेंड अपने फैंस के साथ और अपने फ्रेंड्स के साथ हमेशा बनी रहती हैं और हमेशा ही बहुत ज़्यादा पसंद की जाती हैं, लोग इन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। और साथ ही साथ ये डांस इतना अच्छा करती हैं, दर्शक इनके लटके झटके के दीवाने हैं। तो अगली फ़ोटो की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो अगली फ़ोटो है हमारी मोनालिसा जी की। जी हाँ, कुछ दिनों से आपको मोनालिसा जी दिख ही रही थी साड़ी के साड़ी के अवतार में, यानी इंडियन भारतीय नारी के अवतार में। तो इन्होंने भी एक पोस्टर डाला है और इसमें लिखा है body fight because Zumba body is coming. जी हाँ, इन्होंने जो लिखा है पोस्ट में, अपने पोस्ट में इन्होंने लिखा है कि जो एक ऐड करने जा रही हैं जिसमें ये बहुत ही खूबसूरत लग रही हैं और इसीलिए उन्होंने इन्होंने साड़ी का लुक अपनाया था और साड़ी के लुक में भी काफ़ी ज़्यादा हॉट नज़र आई थी। तो ये थी आज की हमारी कुछ खास पोस्ट जो एक्टर और एक्ट्रेसेस ने अपने फैंस के साथ शेयर किया था। और अगली बार हम फिर से हम एक और कुछ ऐसी खास फोटोज़ लेकर के आएंगे, कुछ ऐसी खास वीडियोस, कुछ ऐसे खास लम्हे जो स्टार्स ने अपने फैंस के साथ शेयर किया है, वो सारी चीज़ें हम आपको दिखाएंगे और आप उनके बारे में आप लोगों को बताएंगे। और तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आप लोग देखते रहिए नेक्स्ट नाइन भोजपुरिया। नमस्कार।
Next9news bhojpuriya के सब्सक्राइब करी और लेटेस्ट अपडेट खातिर बेल के आइकन वाला बटन दबाई।